दोस्तों, अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है और आप अपने आधार की पर्ची से या फिर आधार नंबर से आधार कार्ड को बिना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के निकालना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही बनाया गया है। वीडियो को पूरी देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको वो सारी वैलिड तरीके बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपना original Aadhaar card registered mobile number के बिना भी निकाल सकते हैं। दोस्तों, हमारे देश में अभी भी ऐसे लोगों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है जिन्होंने अपना आधार कार्ड बनवाते वक्त मोबाइल नंबर नहीं दिया है, और अगर उनका आधार कार्ड कहीं गुम हो जाए तो फिर से उनको अपना दोबारा आधार कार्ड निकालने के लिए उन्हें काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। आपके इन्हीं परेशानियों को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को बनाया गया है। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो, लेकिन वीडियो को पूरी ज़रूर देखें। आइए सबसे पहले उन लोगों की बात करते हैं जिनके पास आधार की पर्ची तो है मगर उसमें मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है। तो ऐसे लोगों को आधार कार्ड निकालने के लिए सबसे पहले उस पर्ची को चेक करना पड़ेगा कि आधार कार्ड आपका जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों, पर्ची को चेक करने के दो तरीके हैं। इसमें पहला तरीका है कि आप माई आधार की वेबसाइट पे जाएं और वहां पे चेक आधार स्टेटस पर क्लिक करें और आप अपने आधार की पर्ची में जो 14 डिजिट की इनरोलमेंट आईडी है उसे डालना है। उसके बाद वर्ष को डालना है और फिर महीना को डालना है और फिर दिन को डालना है और फिर घंटा, मिनट और सेकंड को भी डाल लेना है और बगल में आए कैप्चा को डालना है और क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाई देगा कि आपका आधार कार्ड बना है या नहीं बना है। और इसका दूसरा तरीका यह है कि आपको आधार की निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर 1947 पे कॉल करना है और जिस जिस नंबर के बटन को दबाने को बोला जाए उसे अपने हिसाब से दबाना है और जहां पे आपको चेक आधार स्टेटस के बारे में बताया जाए उसे चुनना है और अपने 14 डिजिट के एनरोलमेंट आईडी डालना है और फिर उसे कंफर्म करने के लिए एक दबाने के लिए बोला जाएगा, उसे दबाएं। उसके बाद वहां से यह भी बताया जाएगा कि आपका आधार कार्ड बना है या नहीं बना है, और अगर बना है तो वहाँ पे आपको अपना आधार नंबर जानने के लिए भी ऑप्शन देगा। जिस भी बटन को दबाने को बोला जाए उसे दबाना है। उसके पश्चात आपको अपने एरिया का पिन कोड डालने के लिए कहा जाएगा, उसे भी आपको दबा लेना है और कंफर्म करने के लिए फिर से एक दबाएं। जिसके बाद वहाँ से आपको आपका आधार नंबर बता दिया जाएगा, उसे आप कहीं पे नोट कर लें। अब आगे की प्रक्रिया यह है कि आप अपने आधार नंबर से आधार कार्ड को कैसे प्राप्त करें। दोस्तों, आधार कार्ड को अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के बिना प्राप्त करने की दो प्रक्रिया है। मैं आपको यहाँ दोनों प्रक्रिया को बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपना आधार कार्ड प्राप्त कर सकते हैं।
आपको इनमें से जो भी आसान लगे आप उनके माध्यम से अपना आधार कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। मगर इससे पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दें और साथ ही वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें ताकि वीडियो अच्छी रैंक कर सके, जिससे अन्य लोगों के भी हेल्प हो सके। तो आइए बिना देर किए इस प्रक्रिया को जानते हैं। तो इसकी पहली प्रक्रिया यह है कि आप अपने फिंगरप्रिंट को स्कैन करके, यानी कि उंगलियों के निशान के द्वारा आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने नज़दीकी आधार केंद्र जाना है, जहां पे नया आधार कार्ड बनाया जाता है या फिर आधार कार्ड में किसी भी तरह की अपडेट या सुधार किया जाता है। वहां पे आपको अपना आधार नंबर बताना है और फिर वह आपके उंगलियों को स्कैन करके कुछ ही समय में आपको आपका ई आधार डाउनलोड करके दे देगा। और इसकी दूसरी तथा सबसे आसान प्रक्रिया यह है कि आप order aadhaar pvc card की सर्विस को यूज करके अपना ओरिजिनल पीवीसी स्मार्ट कार्ड को आपके आधार कार्ड में दिए गए एड्रेस पे स्पीड पोस्ट के द्वारा मंगा सकते हैं, जो कि सबसे बेस्ट तरीका है। और इसे आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल के द्वारा भी मात्र पचास रुपये के शुल्क का भुगतान करके PVC smart Aadhaar card order कर सकते हैं। और कुछ ही दिनों में स्पीड पोस्ट के द्वारा आपके पीवीसी आधार कार्ड को आपके घर तक पहुंचा दिया जाता है। ऑनलाइन पीवीसी कार्ड ऑर्डर करने के लिए आपको माई आधार की वेबसाइट पे जाना है और वहां पे आपको order aadhaar pvc card पे क्लिक करना है। और फिर आपको यहाँ पे आप आधार नंबर या एनरोलमेंट आईडी में से जिसके भी द्वारा पीवीसी कार्ड को ऑर्डर करना चाहते हैं उसे चुनें और उसका नंबर आपको यहाँ पे डालना है। और फिर ये वाले कैप्चा को आपको यहाँ पे डालना है। और अगर आपके आधार कार्ड में कोई भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है या फिर आपकी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर बंद हो चुकी है तो my mobile is not registered पर टिक करें और एंटर मोबाइल नंबर में अभी आपके पास जो भी मोबाइल नंबर उपलब्ध है उस नंबर को यहाँ पे डालें और सेंड ओटीपी पे क्लिक करें, जिससे अभी आपने जो मोबाइल नंबर डाला है उसमें एक वन टाइम पासवर्ड प्राप्त होगी, उसे आपको यहाँ पे डालना है। और फिर टर्म एंड कंडीशन पर टिक करके आप इसे पढ़ लें और क्लोज कर दें और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और इसे ओके करें। फिर यहाँ पे आपको टिक करके मेक पेमेंट पे क्लिक करना है और फिर अपना पेमेंट ऑप्शन को चुन लेना है। तो मैं यहाँ आपको यूपीआई से पेमेंट करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ और मैं अपने फ़ोन पे से पेमेंट करने वाला हूँ। यहाँ पे आप अपना यूपीआई आईडी डालें और वेरीफाई करके प्रोसीड करें।
इसके बाद आपके फ़ोन पे पेमेंट नोटिफिकेशन चला जाएगा, वहाँ से आप अपना यूपीआई पिन डाल के पेमेंट की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। और फिर वापस आपको इसी साइट पे आना है। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेसफुल दिखाई देगा और नीचे में आप यहाँ पे कैप्चा डाल के एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और जिसके एस आर एन नंबर को आप यूज करके भविष्य में इसके स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। और कुछ ही दिनों में आपके पीवीसी आधार कार्ड आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं और वीडियो को फेसबुक, व्हाट्सएप तथा इंस्टाग्राम पर शेयर करें और ज़रूरतमंद लोगों को पहुंचाने में अपना योगदान दें। जल्द ही मिलते हैं एक नई ट्रिक की वीडियो के साथ। आपका दिन मंगलमय हो।